दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आप लोग को दिखाने वाले हैं और करके भी दिखाएंगे जो घर के बाहर दीवार में जो किस तरह पेंट किया जाता है और 10 साल पुराना पेंट है ये किया हुआ। तो इससे पहले हम क्या सब करना ज़रूरी होता है दोबारा पेंट करने से पहले, तो इस वीडियो में हम पुराना घर में कर रहे हैं। तो वीडियो थोड़ा हम स्लो कर रखे हैं दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं आप लोग को हम दिखाने के लिए। तो आइए हम वीडियो में पूरी जानकारी आप लोग को हम दिखाते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं kalakaar Rajeev ranjan और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल kalakaar Jhakash.
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फ़ोन की भी घंटी बजे। <laughs>
दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये रहा पहले का तस वीडियो जो पुराना घर है। तो बाहर बाहर हम आज पेंट करना शुरू किए हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं बहुत ही ख़राब हो चुका है। हमने बांस का जो है ऊपर से नीचे तक पैड भी बनाए हैं और इसी में करके दिखाएंगे। तो कहाँ जहाँ जहाँ काला है उसमें तार ब्रश हम यूज करेंगे, तार ब्रश से रगड़ाई करके, और उसके बाद जो है हम इस पर पेंट करेंगे और पुट्टी भी करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं छज्जी के ऊपर लेंटर के साइड में जो है टाइल्स लगा रहता है, जिसको हम खपड़ा भी बोलते हैं, तो उसमें भी पूरा काला काला बैठ गया है, बहुत ही बेकार लग रहा है। 10 साल पुराना पेंट किया हुआ है लेकिन अब कर रहा है। तो इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले तार ब्रश से जो है अच्छी तरह से ये काला काला हम हर जगह निकाल लेंगे, जैसा कि हम अभी यूज करके आप लोग को दिखा रहे हैं। ये दोस्तों घर के बाहर तीसरी मंजिल तक हम काम करने वाले हैं इस घर में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही काला काला जम गया था, बैठ गया था। तो उसमें तार ब्रश से सफाई करके और उसके बाद झाड़ के ब्रश, सूखा ब्रश से अच्छी तरह से इसको सफाई करके जैसी भी हो उसको काला काला निकाल लीजिए। और उसके बाद जो है जहाँ गड्ढा रहता है उसमें आप वाटर प्रूफ पुट्टी जो है भरिए और उसके बाद जो है प्राइमर हर जगह एक कोट लगाइए, उसके बाद पेंट करना शुरू कीजिए। जैसे कि हम आप लोग को दिखा रहे हैं, ये रहा वाटर प्रूफ पुट्टी, एशियन का है वाटर प्रूफ वॉल पुट्टी। तो ये बहुत ही बढ़िया है, बाहर यूज कर सकते हैं आप। तो अगर पुट्टी करना चाहते हैं तो एक कोट हर जगह ये भी कर सकते हैं आप, वाटर प्रूफ पुट्टी है, ये बहुत ही मजबूत और काफ़ी बढ़िया पुट्टी है। तो ये asian paints का है। तो हमने इसका ऑलरेडी वीडियो बना चुका है जो वाटर प्रूफ पुट्टी कैसे किया जाता है। तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, ये रहा स्मार्ट केयर डेम। तो ये एक्सटीरियल, ये बाहर प्राइमर है, बाहर के लिए प्राइमर है। बाहर में आप जहां मर्जी आप यूज कर सकते हैं, अंदर के लिए नहीं है। अंदर में भी यूज कर सकते हैं, लेकिन खास करके ये बाहर जो है प्राइमर बनाया है बाहर दीवारों के लिए। तो हर जगह जो है इस एक कोट प्राइमर कर लेंगे। तो जिसका आप रेट देख सकते हैं इकतालीस सौ पाँच रुपया और तीन वर्ष का जो है वारंटी भी देती है कंपनी। तो ये एक्सटीरियल है। तो आप जो है पेंट करने से पहले एक बार एक कोट हर जगह जो ऐसा वाटर प्रूफ जो है प्राइमर यूज कीजिएगा, उसके बाद दोबारा पेंट कीजिएगा। तो इसका भी वीडियो ऑलरेडी बना, बन चुका है दोस्तों। इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप देख सकते हैं जो इस प्राइमर में कितना पानी मिक्स किया जाता है और कैसे यूज किया जाता है। तो इसमें हम आपको डिटेल्स बता रहे हैं कुछ कुछ जो है किस तरह पेंट पुट्टी किया जाता है और बाहरी दीवारों के लिए। तो जैसे कि हम आपको दिखा रहे हैं दोस्तों, ये ऑलरेडी जो है हम हर जगह तार बरस मार के उसके बाद सफाई करके और जहां धार कोण टूटा हुआ था जोड़ के उसके बाद जो है हम एक कोट प्राइमर हर जगह करने हैं, इसमें हम दोबारा पेंट भी करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, जो जहां जाली था बाहर से तो जाली में भी करना पड़ रहा है, कहीं वेंटिलेशन तो कहीं दीवार। दोस्तों एक बात जो इस बाहर के लिए तीन मंजिल तक है दोस्तों, वीडियो बनाने में जो है काफ़ी टाइम लग जाता है, मुश्किल का काम है दोस्तों। तो कहीं कहीं हम वीडियो शूट करके आप लोग को दिखा रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों आप मेरा फेसबुक पेज kalakaar Jhakash और डेली मोशन चैनल kalakaar Jhakash और इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो कीजिए kalakaar Jhakash 94। तो दोस्तों ऑलरेडी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल देता हूँ, वहाँ से भी आप हर वीडियो का देख सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं जहां पुट्टी करने का था वाटर प्रूफ, वहां हम पुट्टी कर लिए और उसके बाद जो है प्राइमर लगा के अब दोबारा हम पेंट करना शुरू किए। तो दोस्तों जैसा कि हम हर जगह वाइट ही पेंट करेंगे बाहर से। तो ये रहा asian paints, जैसा कि आप देख सकते हैं apex shyne dust proof. तो ये बहुत ही चमकदार पेंट है, काफ़ी मजबूती वाला पेंट है दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हैं पाँच वर्ष की इसकी गारंटी भी देती है कंपनी। तो जिसका रेट इकसठ सौ चालीस रुपया, छः हज़ार एक सौ चालीस रुपया जो है इस बीस लीटर बाल्टी की पड़ते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं dust proof, वाटर प्रूफ, बहुत ही चमकदार पेंट है। ये रहा बाहर के लिए, तो इस पर काफ़ी अच्छा होता है पेंट। ये जैसे कि आप देख सकते हैं एक्सटीरियल, एक्सटीरियल में आप कहीं भी यूज कर सकते हैं। तो जैसा मालिक का कहना है जो हम बिल्कुल वाइट ही कोठी कराएंगे पेंट, बार बार जहां मर्जी जो है हम वाइट ही पेंट कराएंगे। तो इसमें हम एक्स्ट्रा वाइट बनाए, 20 लीटर बाल्टी में जो है हम 20 पॉइंट जो है इसमें, जैसे कि 20 एम एल जो है इसमें हम फास्ट वायलेट इसमें मिक्स किए हैं तो एक्स्ट्रा वाइट बन चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक्स्ट्रा वाइट है, वाइट से भी अच्छा एक्स्ट्रा वाइट होता है। तो एक्स्ट्रा वाइट कैसे बनाया जाता है, वाइट पेंट कैसे किया जाता है, तो इसका भी ऑलरेडी वीडियो हम बना चुके हैं। इससे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इसमें हम 20 लीटर में अभी 6 लीटर हम इसमें यूज करेंगे। तो अभी हम इस बाल्टी से हम 6 लीटर पेंट जो है हम निकाल के बनाएंगे। तो इस पूरी बाल्टी में आप जो है अगर मशीन से एक्स्ट्रा वाइट बनाए हैं, अगर हाथ से भी बनाए हैं, तो पूरी बाल्टी में जो है आधी आधी बाल्टी करके दोनों बाल्टी को जो अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए हाथ डाल के। कहीं बाल्टी के अंदर जो लगा रहता है तो वो दिक्कत हो जाता है करने में, कहीं ज़्यादा गड्ढा हो जाता है, कहीं कम। तो आधी आधी बाल्टी करके उसके बाद हाथ से जो है अच्छी तरह इसमें हम मिक्स कर लेंगे बिना पानी का ही। तो उसके बाद हम यूज करेंगे। तो जैसे कि आप खुद हम दिखा रहे हैं दोस्तों, ये 20 लीटर की बाल्टी है, बहुत ही महंगी पेंट है दोस्तों। जैसा कि हम इसका रेट भी डेट भी सब कुछ दिखाए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पुट्टी कैसे की जाता है, प्राइमर, स्टेंसिल डिजाइन कैसे बनाया जाता है, मशीन से कैसे किया जाता है पेंट, हर वीडियो बन चुका है। इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल देता हूँ, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें जो है अच्छी तरह से हाथ डाल के जो अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद जो हम छः लीटर इसमें पेंट जो है हम यूज करेंगे। तो छः लीटर में हम कम से कम जो है आधा या पौने लीटर तक ही इसमें हम पानी डालेंगे। ज़्यादातर इसमें पानी डालना नहीं होता है, अगर ज़्यादा आप डालिएगा तो बिल्कुल पतला हो जाएगा। तो कंपनी का कहना है जो इसमें जो है पानी नहीं मिक्स किया जाता है, लेकिन कुछ थोड़ा सा ब्रश चलने के लिए जो ढीला करना पड़ता है, कुछ हल्का पतला करना पड़ करना पड़ता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं छः लीटर में जो है हमने पौने लीटर तक जो है हम पानी इसमें यूज किए हैं। तो पौने लीटर तक हम पानी यूज किए हैं और उसके बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लिए। तो हम आइए देखते हैं ब्रश चला के जो कैसे बना है कि नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया बन चुका है, ज़्यादा पानी नहीं है इसमें, और यूज करके भी हम दिखाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा है। और इसके ऊपर जो है हर जगह प्राइमर फाइनल हो चुका है। तो इसके ऊपर जो है हम दो कोट जो है ये वाइट पेंट करेंगे। छत हो, बाहरी छत हो लेंटर से नीचे और दीवार, खिड़कियाँ, जाली जहाँ है हर जगह हम वाइट ही पेंट करेंगे। तो वाइट का लुक कुछ चेंज लगता है, देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है, लेकिन कुछ दिन तक, ज़्यादा दिन तक आप इसको वाइट नहीं रख सकते हैं, क्योंकि धूल मिट्टी पड़ता है तो कुछ न गंदा होता है, हाथ कहीं लगा देता है, ज़्यादातर वाइट गंदा हो जाता है। अगर कलर रहता है तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। मालिक का कहना है जो हम पूरा कोठी वाइट ही करेंगे, चलो वाइट ही कर लो, हमको कराने में क्या, करने में क्या लगता है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं बाहरी काम है, लटक फटक के जो है काम करना पड़ता है, कहीं इधर कहीं उधर, तो इसलिए हम ज़्यादातर वीडियो शूट नहीं किए बाहर में, तो आप लोग को डिटेल से बता दिए हैं। इसी तरह काम करना पड़ता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं तो बहुत ही कुछ अगर छो छोटा सा अगर कुछ हो गया, इधर से उधर हो गया, तो समझिए तीन मंजिल के नीचे ही जाके गिरेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कितना ऊपर में जो है बांस बांध के पैर करके उसके बाद ऊपर से नीचे काम कर रहे हैं। तो इसी तरह किया जाता है दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही मेहनत लगता है इसमें। और इसके बाद अल्टीमा पेंट हम जो है यूज करने वाले हैं। कहीं कहीं जो टाइल्स में, कहीं डिजाइन में भरने के लिए जो अल्टीमा जो है टेराकोटा कलर जो है उसमें हम कैसे यूज करेंगे, कैसे पानी डालेंगे, क्या करेंगे, तो इसी तरह हम यूज करेंगे। ब्लू पेंट कैसे किया जाता है तो हम दूसरे नेक्स्ट वीडियो में जो है लेके आएंगे और नीचे में कुछ चेंज करेगा कलर, तो सब वीडियो हम बार बार लेते आएंगे और आप लोग को सारी डिटेल्स बताएंगे। तो दोस्तों इसी तरह किया जाता है, दूसरी मंजिल हो तीसरी मंजिल हो, चाहे आप झूला पे कीजिए, चाहे बड़ा बड़ा पौड़ी से कीजिए, चाहे बांस बांध के कीजिए, तो अच्छी तरह से इसमें सावधान से सावधानी से जो है काम करना पड़ता है। बहुत रिक्सबाजी होता है काम, महीना दिन तक लग जाता है एक एक वीडियो तैयार करने में। दोस्तों ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों के पास भी शेयर कीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार। आप देखते रहिए यूट्यूब चैनल kalakaar Jhakash.